वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
तो UP PCS prelims 2024 में GS full length test series 4 होगी ये हमारी। क्या करना है आपको? test मेरे साथ साथ अटेम्प्ट करना है, बहुत अच्छे से चीजें प्रिपेयर करनी है। जो भी बातें आपको लगती हैं आपको नहीं आती हैं तो उससे ये नहीं कि अच्छा मुझे आ नहीं रहा, एग्जाम पास है, अभी Test series में क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं। कुछ बच्चे ऐसे मैसेजेस करते हैं हमारे पास, Test series में क्वेश्चंस ठीक नहीं हो रहे। कोई बात नहीं, आप एंड तक प्रयासरत रहिए, आप आराम से Test series प्रैक्टिस कीजिए, कम से कम इतना इंश्योर कर लीजिए कि पेपर में Test series में आया हुआ क्वेश्चन ना गलत हो, ठीक है, और आपकी पढ़ी हुई चीजें ना गलत हो। ये दो चीजें आपके हाथ में हैं। अब कुछ चीजें आएँगी ही, आपको नहीं पता होंगी, तो वो हो सकता है मैक्सिमम जो रेंज है STUDENTS की उनको ना पता हो। सिलेक्शन इसलिए नहीं होता क्योंकि जो सबका ठीक होगा वो अगर आपका गलत हो गया तो आप रेस से बाहर हैं बिल्कुल, ठीक है। Basic polity, basic geography, map work, मैं रिपीटेडली कह रही हूँ, अभी भी जितना टाइम बचा है रोज 15-20 मिनट एक एक कॉन्टिनेंट देख लो, एक दिन बैठ के सारी स्टेट्स तैयार कर लो, एक दिन बैठ के सारे बेस देख लो, एक दिन सारी सीज देख लो, है ना, सब कुछ सारे ट्रिक्स रिवाइज कर लो अगर किसी ने ट्रिक्स के थ्रू पढ़ाई करी है तो। तो ये सारी चीजें एक बारी बैठ के रिवाइज कर लो, इसकी लिस्ट बनानी पड़ेगी क्योंकि छोटी-छोटी चीजें हैं, ये दिमाग भूल जाएगा। क्लियर? इसके साथ आप कोई भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, Test series प्रैक्टिस करना चाहते हैं, क्विज प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारे पेड ग्रुप्स डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको, test, test में भी हर जगह नंबर आपको मिल ही जाएगा, जैसे यहाँ पे सारे नंबर्स दिए होते हैं, तो आप ये डेफिनेटली चेक कर सकते हैं, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल साइट दी हुई है और उनकी लोकेशन मैच करना है, कीजिए। तो ये बी हो जाएगा इसका। कोट जी आप जानते हैं कहाँ पड़ता है ये, इंडस नदी पे, इंडस नदी इसकी बेसिकली बहती है इधर से। खैरपुर जगह है, सिंधपुर, सिंध प्रोविंस की। रंगपुर है आपका काठियावाड़। रोपड़ है आपका, यज्ञदत्त शर्मा ने इसको इवैक्यू, वो किया था, उत्खनन किया था इसका, और ये है रोपड़। और लोथल है आपका अहमदाबाद में। इनकरेक्ट चुनना आपको। मुडकी का युद्ध, ये मैं करा चुकी हूँ आपको पहले भी, ये ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के बीच हुआ 1845 में। बैटल ऑफ अलीवाल हुआ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के बीच में 1846 में। बैटल ऑफ सोबराउन हुआ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के बीच में 1845 में। और रामनगर का युद्ध हुआ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के बीच में 1848 में। इनकरेक्ट बताना है आपको कौन सा है। सी गलत है। बैटल ऑफ सोबराउन हुआ था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के बीच में 1846 में, ठीक है जी। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जीती थी इसमें। करेक्ट ऑप्शन बताइए। अलेक्जेंडर का इंडिया पे attack, conquest of Kalinga, Chandragupta Maurya राजा बने और गौतम बुद्ध का जन्म।
तो वन टू और थ्री ठीक है, फोर्थ गलत है। Birth of Gautam Buddha five six three BC. Chronology में अरेंज करना है आपको। पुलकेशिन सेकंड का टाइम पीरियड, वत्सराज का, मिहिर भोज वन का, महेंद्रपाल वन का। तो ये अरेंज्ड है ऐसे मान लीजिए। पुलकेशिन टू का था सिक्स जीरो नाइन से six forty two AD, Vatsaraj seven seven five से eight hundred AD, Mihir Bhoj one eight thirty six से eight eighty five AD, Mahendrapal one eight eighty five से नाइन टेन एडी। करेक्ट बताना है। विक्रम संवत की शुरुआत सेवेंटी एट एडी, साक संवत की फिफ्टी सेवन बीसी, गुप्ता रूल की three twenty AD around, Maurya empire का अंत वन एटी फाइव बीसी। थर्ड और फोर्थ ठीक है। विक्रम संवत आप जानते हैं फिफ्टी सेवन है और शाक संवत सेवेंटी एट है। दोनों डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, प्लीज याद रखना। ये और ये क्रोनोलॉजी में आपको अरेंज करना है तालिकोटा का युद्ध, चौसा का, समेल का, बिलग्राम का। सारे इंपॉर्टेंट युद्ध तो देखिए आपको याद होने ही चाहिए। ए हो जाएगा। देखिए बैटल ऑफ तालिकोटा 1565 बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आप जानते हैं यहाँ पे दक्कन सल्तनत जीत गई थी विजयनगर एम्पायर से। चौसा हुआ 1539 में, शेर शाह जीत गए थे हुमायूं को हरा के। बैटल ऑफ सम्मेल हुआ 1544 में, शेर शाह जीता था मालदेव राठौर हिंदू राजपूत किंग था उसको हरा के। और बीलग्राम हुआ था आपका कन्नौज या बीलग्राम 1540 में, शेर शाह जीता था हुमायूं को हरा के। करेक्ट चुनना है। जैन लिटरेचर को कहते हैं अगम सिद्धांत। महावीर स्वामी ने जैन संघ की स्थापना की थी उनके लाइफ टाइम में पाव, पाव में, जहां पे 11 मेजर फॉलोअर्स उनके अनुयायी थे। महावीर की डेथ के बाद सुधरमन ने, सुधरमन पहले प्रेसिडेंट बने थे जैन संघ के। 12 अंग जैनिज्म के कंपाइल किए गए थे सेकंड जैन काउंसिल के वक्त। आंसर हो जाएगा इसका सी, 1 2 3 ठीक है। ये पहली जैन काउंसिल के वक्त कंपाइल किए गए थे। अब 8 देख लो, करेक्ट बताना है। चोल टाइम पीरियड में जो बिजनेस था विलेजेस का, उसको एक एग्जीक्यूटिव कमेटी देखती थी, एक कार्यकारिणी समिति थी जिसका नाम था वरियम। चोल टाइम पीरियड में पडी कवल, ये वो आदमी था बेसिकली जो गार्ड था विलेज का। इट वाज अ फी, मतलब चौकीदारी शुल्क था, ऐसे समझ लो। चोल एडमिनिस्ट्रेशन के टाइम पे उर होता था ग्राम सभा, जिसमें विलेज भी और टाउन भी दोनों आते थे। और तंजौर पे जो विजय हुई थी बाय चोल रूलर विजयला, उसके बारे में हम, हमें पढ़ने को मिलता है तिरु नेंडुगुलम इंस्क्रिप्शन में।
सारे ठीक है, करेक्ट बता रहे हैं। सातवाहन रूलर्स जो थे उन्होंने रॉयल ग्रांट्स, बेसिकली शाही अनुदान देने की प्रथा शुरू की थी। सातवाहन शासक थे, उन्हें दक्षिणापथपति टाइटल्स मिले हुए थे। और सातवाहन राजवंश के जो रूलर्स थे उन्होंने गौतमीपुत्र और वशिष्ठ पुत्र जैसे मातृ शब्द, बेसिकली मैट्रियोनिम्स, मतलब, अ, जैसे अंजनी पुत्र हनुमान जी, ठीक है, इस हिसाब से सेम। और, अ, जैसे देवकी नंदन कृष्ण जी को कहते हैं, ऐसे। सातवाहन राजवंश का संस्थापक जो थे, फाउंडर जो थे, वो थे सिमुक। सी ठीक है, सेकंड थर्ड फोर ठीक है। पहला गलत हो गया, पहला इसलिए गलत हो गया, ये लोग बुद्धिस्ट मॉन्क्स को देते थे, ना कि जैन मॉन्क्स। आपको हरियंक डायनेस्टी के जो शासक हैं उनको चुनना है, चुनिए। तो बिंबिसार हो गए आपके, और अजातशत्रु हो गए, और उदयभद्र, इनका, इनका ही नाम है उड्डयन, उदयभद्र वॉज उड्डयन। करेक्ट चुनना है। एक पारसी समाज सुधारक थे बहरामजी एम मालाबरी, नाम सुना होगा आपने। उन्होंने सेवा सदन खोजा, एक सोशल रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन थी ये 1885 की। ईश्वर चंद्र विद्यासागर प्रिंसिपल बने संस्कृत कॉलेज के कैलकाटा 1850 में। जॉन इलियट ड्रिंकवाटर बेथ्यून, इन्होंने स्टैब्लिश किया था फीमेल स्कूल कैलकाटा में 1849, जिसका, जिसको रीनेम किया गया बेथ्यून स्कूल इन 1856। तो ये ठीक है सारे, करेक्ट चुनना है। 1917 में एक इंग्लिश लैंग्वेज न्यूज़पेपर स्टार्ट हुआ बॉम्बे क्रॉनिकल के नाम से, जो, जो पब्लिश करते थे फिरोज शाह मेहता। महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किया था रैमजे मैकडोनल्ड का, जो बेसिकली कम्युनल अवार्ड जो उन्होंने पेश किया था 1932 में। इंडियन इंडिपेंडेंस बिल को रॉयल एसेंट मिला था ब्रिटेन से जुलाई 18 1947 को। एक आप मुझे बताएँगे कि महात्मा गांधी ने कितने आमरण अनशन किए थे? फास्ट अनटू डेथ कई बार किए थे उन्होंने, कितनी बार किए थे, कब कब किए थे? प्लीज कमेंट करके बताइए मुझे। 2 3 ठीक है, पहला गलत हो गया है ना, 1913 है क्योंकि ईयर, ना कि 1917। करेक्ट चुनना है। रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 की कमियों को दूर करने के लिए पिट्स इंडिया एक्ट 1784 आया। डेनमार्क ने अपना सेंटर बनाया तंजौर में 1620 में, और लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे अपने कैप्टन के साथ, हेनरी स्लीमन के साथ, उन्होंने ठग्स, एक ठगी प्रथा होती थी, उसको खत्म किया था। 1 2 ठीक है। ठगी प्रथा का अंत हुआ था 1830 में, करेक्ट चुनना है। बैटल ऑफ पोर्टो नोवो कब हुआ? 1781 में। हैदर अली और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में सर आयरे कूट लीडरशिप कर रहे थे। लॉर्ड कर्जन ने एक इरिगेशन कमीशन की स्थापना की 1901 में, जिसके चेयरमैन थे sir Colin Campbell Scott Moncrieff. पहले test में भी ये बात पूछी जा चुकी है आपसे। 1786 में एडमिरल चार्ल्स वॉटसन जो हैं उनको भेजा गया था समुद्री रास्ते से लॉर्ड क्लाइव का असिस्टेंट बनके टू रिकैप्चर कैलकाटा।
पहला दूसरा ठीक है, थर्ड गलत हुआ 1756। ईयर्स पे ही ध्यान देना थोड़ा सा, है ना, करेक्ट चुनो। 1687 में औरंगजेब ने गोलकुंडा फोर्ट पे कब्जा किया और उस टाइम पे गोलकुंडा के रूलर कौन थे? अबुल हसन कुतुब शाह। लाठी क्लब पंडित मदन मोहन मालवीय ने बेसिकली एस्टैब्लिश किया था, जैसे होते थे ना यूथ को इनेबल करने के लिए, थोड़ी फिजिकल ट्रेनिंग देने के लिए। United Indian Patriotic Association, important है ये स्टेटमेंट। 1888 में फाउंड हुई बाय सर सैयद अहमद खान, राजा शिव प्रसाद सिंह थे बनारस के, उन्होंने इसमें हेल्प की थी। 1 और 3 ठीक है, दूसरा गलत हो गया। Lathi club was founded by Bal Gangadhar Tilak. Clear, correct चुनना है। एक अमेरिकन जर्नलिस्ट थे वेब मिलर, सीडीएस में भी एक बार ये क्वेश्चन पूछा था। क्या क्वेश्चन पूछा था मैं बताती हूँ आपको कि, अ, अमेरिका के भी जर्नल में, अमेरिका के भी news में कौन सी जो फिनोमिना था, कौन सा इवेंट जो था वो नोट किया गया था, वहां पे भी छपा था ये जो दांडी मार्च की थी ना, सॉल्ट सत्याग्रह गांधी जी ने, तो ये वहां पे किया था, तो वो इसी पे बेस्ड था I guess. Poona pact sign हुआ 24 सितंबर 1932 को बिटवीन भीमराव जी अंबेडकर एंड महात्मा गांधी। मदन मोहन मालवीय जो थे वो सेकंड सिग्नेटरी थे, मतलब भीमराव अंबेडकर ने साइन किया था पूना पैक्ट पे, मदन मोहन मालवीय ने भी किया था। ऐसा क्वेश्चन कह रहा है, ठीक कह रहा है। शिमला डेपुटेशन सुना होगा आपने, ये क्या था, एक मीटिंग थी, इंडियन मुस्लिम लीडर्स जो थे वो इकट्ठा हुए थे, आगा खान 3 उनको लेके गए थे और शिमला में जाके मिले थे वो वाइसरॉय लॉर्ड मिंटो से 1906 में। कितने ड-, लोग गए थे उसमें? तो 35 थे। करेक्ट चुनना है। इंडियन नेशनल लिबरल फेडरेशन जो है वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने फाउंड किया 1919 में। चितरंजन दास जो थे उनको फ्यूचर लेनिन ऑफ इंडिया कहा गया है। कैलकाटा मदरसा स्टैब्लिश किया वॉरेन हेस्टिंग्स ने 1781 में, और book poverty and un-British rule in India किसने पब्लिश की थी? दादा भाई नौरोजी ने 1903 में। 1 2 3 ठीक है, 1901 की किताब है ये, ना कि 1903 की। इनकरेक्ट बताना है अब आपको। फोर्ट विलियम कॉलेज स्टैब्लिश किया लॉर्ड वेलेस्ली ने 1800 में, ट्रेनिंग वगैरह दी जाती थी सिविल सर्वेंट्स को। वहाबी मूवमेंट सर सैयद अहम-, अहमद बरेलवी ने लीड किया था, सेंटर पटना था, 1820 में स्टार्ट हुआ था। असम कंपनी पहली चाय की कंपनी थी जो बनी थी असम में 1839 में। कोई गलत नहीं है, करेक्ट चुनना है। 1877 में आर्य समाज के हेडक्वार्टर लाहौर बना। इंडिया फॉर इंडियंस मतलब भारतीय, भारतीयों के लिए भारत, ये नारा दिया स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1876 में। महाराष्ट्र के सोशल रिफॉर्मर गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी कहते थे। 1891 में age of consent act pass हुआ, बहरामजी ए मालाबारी ने काफी प्रयास किए थे इसके लिए।
ये भी सारे ठीक हैं। करेक्ट चुनना है। ये कौन कौन से स्टेट्स जीते थे अकबर ने? 1561 में मुगल कमांडर था अब्दुल खान, उसने अफगान जीता, अफगान के अगेंस्ट चुनार जीता। 1564 में असफ खान था, उसने वीर नारायण और दुर्गावती के अगेंस्ट कैंपेन किया था गोंडवाना में। 1562 में शरफुद्दीन था, जिसने जयमेल के अगेंस्ट कैंपेन किया मेरता में। 1568 में अकबर हिमसेल्फ खुद गए थे, उदय सिंह और राणा प्रताप को हराया था मेवाड़ में। करेक्ट चुनना आपको। सी ठीक है, टू थ्री और फोर, पहला गलत हो गया। 1562 कैंपेन याद रखने हैं। एक लड़ाई लड़ी गई थी 1803 से 1805 के बीच में, नाम क्या था लड़ाई का? सेकेंड एंग्लो मराठा वॉर थी, ठीक है। करेक्ट चूज कीजिए। रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद ने सेट किया बेलूर में 1897 कैलकाटा। दुर्गा राम मंछराम मेहता जी, दादोभाई दड़ोबा पांडुरंग तारकदार की हेल्प से उन्होंने फाउंड किया था मानव धर्म सभा 1844 में सूरत में। ये ठीक है, जिन्हें नहीं पता इनके नाम वो थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, रामकृष्ण मिशन और मानव धर्म सभा। करेक्ट चुनना है। मोहन सिंह और रासबिहारी बोस ने स्टैब्लिश की थी आजाद हिंद फौज 1942 में। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्टैब्लिश की थी प्रोविजनल गवर्नमेंट अर्जी हुकूमत आजाद हिंद सिंगापुर 1943 में। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन फॉर्म हुई थी 1924 में बाय रामप्रसाद बिस्मिल और सचिंद्रनाथ सान्याल। ठीक है, ये करेक्ट चुनना है। मोहम्मद अली और शौकत अली ने मिलकर खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया 1919 में। श्री नारायण मल्हार जोशी ने फाउंड किया सोशल सर्विस लीग 1913 में। और पहला नॉन यूरोपियन नोबेल लॉरिएट जो थे रविंद्रनाथ टैगोर, उन्होंने विश्व भारती फाउंड की थी 1923 में। सिर्फ पहला ठीक है, दूसरा गलत हुआ बिकॉज ऑफ द ईयर 1911 था, ये भी 1921 था। इनकरेक्ट चुनना है। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन 1885 की थी, फिरोज शाह मेहता, काशीनाथ त्रिंबक तेलांग, केटी तेलांग है ये, बदरुद्दीन तैयब जी ने सबने मिलके इसको फाउंड किया था। और ये फाउंड हुई थी क्योंकि इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी चल रही थी, लॉर्ड लिटन बहुत ही रिएक्शनरी पॉलिसीज लेके आते थे, इस वजह से। ये प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं बेसिकली, तो कोई गलत नहीं है इसमें से, है ना। बाद में फिर कांग्रेस आ गई थी। करेक्ट बताना है। सत्यशोधक समाज फाउंड हुआ महाराष्ट्र में 1873 में by Jyotiba Phule. East India Association found हुई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा 1866 जर्मनी में। Servants of India Society Gopal Krishna Gokhale 1905 Madras. ऐसी याद करो, मेरे हिसाब से यही तरीका है, थोड़ा आसान। पहला सही है। ये लंदन में था, मतलब ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चंस हैं, ये नहीं गलत करके आने आपको। लंदन और ये 1905, ये बॉम्बे।
करेक्ट चुनना है। हंटर कमेटी की रिपोर्ट रिलेटेड थी जलियांवाला बाग से 28 मई 1920, सात मेंबर्स थे इसमें, सॉरी सात मेंबर्स थे साइमन कमीशन में। 8 नवंबर 1927 को फॉर्म हुआ था। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने बॉम्ब फेंका था ब्रिटिश असेंबली में और इसी को कहा जाता है लाहौर कॉन्स्पिरेसी केस। पहला दूसरा ठीक है। 1929 में, बहुत ही फेमस है ये, याद रखना है आपको। क्रोनोलॉजी आ गई है, मैसूर state का बनना, राविदु डायनेस्टी का एस्टैब्लिशमेंट, मालुकदास का जन्म, कृष्णदेव राय की का राज्याभिषेक बेसिकली। तो मैसूर state हो गया आपका 1612, अराविडु है 1570 करीब अप्रॉक्सीमेट है ये डेट, और ये 1574 है, दिस इज 1509। करेक्ट चुनना है। दारा शिकोह ने खुद को आ, खुद को मतलब अपने लिए लेके आए थे वो श्रीमद् भागवत गीता और योग वशिष्ठ, उन्होंने ट्रांसलेट ट्रांसलेट कराया था पर्शियन लैंग्वेज में खुद के सुपरविजन में। और जो बेरोजगार लोग थे उनकी हेल्प करने के लिए सुल्तान ऑफ दिल्ली फिरोज शाह तुगलक ने एम्प्लॉयमेंट ऑफिस स्टैब्लिश करवाया था। Mongol invader Genghis Khan north west border से आया था, उस वक्त सिकंदर लोदी राजा हुआ करता था। इल्तुतमिश ने टैक्स हटा दिया था फूड ग्रेन्स पे से, खाद्यान्न पे से। वन टू ठीक है। थर्ड गलत हुआ, इस टाइम पे इल्तुतमिश का शासन था और ये सिकंदर लोदी ने किया था। आर्टिकल 64 इंपीचमेंट प्रेसिडेंट का, 76 महान्यायवादी अटॉर्नी general, 120 लैंग्वेज क्या यूज होगी संसद में, 124 राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग एनजीएसी, अब नहीं है ये वैसे, बी हो गया, टू और थ्री ठीक है, 64 नहीं है, 61 है ये आर्टिकल, ये वाले आर्टिकल्स आप नहीं भूल सकते। 124 तो ये है ना आपका सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन, सुप्रीम कोर्ट के बारे में है ये, 124 ए आया था एक आर्टिकल, ठीक है, करेक्ट चुनना है। 246 में सेवन स्केड्यूल के बारे में प्रोविजंस हैं, 98 सब्जेक्ट्स हैं यूनियन लिस्ट में, 59 state लिस्ट में है, 57 कॉन्करेंट में है। 1 2 3 ठीक है, कॉन्करेंट में 52 है, करेक्ट चुनना है। सिंधी लैंग्वेज फिफ्टींथ लैंग्वेज के तौर पे इंक्लूड हुई थी एट स्केड्यूल में, ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1967 से। Age limit state public service commission और जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स की जो थी वो इंक्रीज हो गई थी 60 से 62 by forty first amendment act of 1976। दोनों ठीक है। करेक्ट बताना है फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट के बारे में। दस फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड हुई थी पार्ट फोर ए करके आर्टिकल फिफ्टी वन ए, और लोकसभा और असेंबली का टेन्योर पाँच से छह साल कर दिया था। पांच सब्जेक्ट्स ट्रांसफर किए गए थे state लिस्ट से, state लिस्ट से कॉन्करेंट लिस्ट में। हुआ था ऐसा कुछ?
ठीक है। जॉइंट सिटिंग के जो प्रोविजंस हैं वो हमने लिए हैं ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से, और इलेक्शन जो होगा मेंबर्स ऑफ राज्यसभा का वो हमने लिया है साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से, और फंडामेंटल राइट्स हमने लिए हैं कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो आपको पता है फंडामेंटल राइट्स हमने यूएसए से लिए हैं, अमेरिका से। करेक्ट बताना आपको इंटरिम गवर्नमेंट के बारे में, वही पोर्टफोलियो ही पूछता है इससे रिलेटेड वो। Sardar Baldev Singh defence, Asaf Ali department of railway and transport, C Rajagopalachari department of health, Ghazanfar Ali Khan department of education and arts. तो पहला दूसरा ठीक है आपका, C Rajagopalachari department of education and arts and, uh, Ghazanfar Ali Khan was health. ये इंटरचेंज्ड हैं दोनों। इनको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है जब जब ये एस्टैब्लिश हुई। देखिए जरा, डी हो जाएगा आंसर। नागालैंड वाज, मेघालय देख लीजिए पहले 1972, नागालैंड वाज 1963, Mizoram was 1987 and Sikkim you can not forget 1975। कौन से स्टेट्स गुवाहाटी हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आते हैं 1948? ये आते हैं आपके असम, नागालैंड और मिजोरम। ठीक है जी, तो क्या हो जाएगा आंसर? सी हो जाएगा। करेक्ट बताना आपको। श्री लाल बहादुर शास्त्री नेशनल संस्कृत यूनिवर्सिटी भोपाल में है, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा महाराष्ट्र में, Maulana Azad national Urdu university Hyderabad, Indian institute of institute of Indian languages Mysore. B सही है, फोर्थ गलत हो गया है, करेक्ट ही तो पूछा है, 1 2 3, it is B is correct, sorry B 2 3 4, पहला गलत हुआ है। It's in New Delhi. Correct चुनना है। पंचायत का मेंबर बनने की मिनिमम एज कितनी है इलेक्शन लड़ने की? 21 इयर्स। मेंबर ऑफ म्यूनिसिपैलिटी के लिए 18, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए 25 साल, और गवर्नर बनना आपको तो 35 साल। बी ठीक है, 1 3 और 4, सेकंड गलत हो गया। म्यूनिसिपैलिटी के लिए भी 21 साल है, ना कि 18। कमिटीज जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन की, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की कमिटीज थी उनके बारे में पूछ रहा है correct. Union powers committee Jivatram Bhagwan Das Kripalani, union constitution committee Rajendra Prasad, provincial constitution committee Sardar Vallabh Bhai Patel, drafting committee Bhimrao ji Ambedkar.
थ्री और फोर ठीक है। पावर्स कमेटी के थे जे एल नेहरू और कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी के भी सेम जे एल नेहरू, ये नहीं थे। ड्राफ्टिंग कमेटी के बोल रहा है मेंबर्स कौन कौन से थे, बताइए। वन टू थ्री हो जाएँगे, B R Ambedkar, N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Ayyar, ठीक है, ये थे। सेवन मेंबर्स थे इस कमेटी में। भीम भीमराव अंबेडकर प्रेसिडेंट थे, N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishna Swami Ayyar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, एक थे एन माधव राव करके, बी एल मित्रा की जगह आए थे ये, और एक थे टी टी कृष्णमाचारी, वो डी पी खेतान की जगह आए थे। कई बार ये भी पूछ लेता है कौन किसकी जगह आया था, तो सातों याद कर लेना ये, ठीक है। करेक्ट बताना है। रिनाउंड ज्यूरिस्ट और कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट जो हैं एन ए पालकीवाला, उन्होंने प्रस्तावना प्रियम्बल को कहा आइडेंटिटी कार्ड कॉन्स्टिट्यूशन का। के एम मुंशी ने कहा प्रियम्बल को horoscope of our sovereign democratic republic. Irish parliament को मदर ऑफ पार्लियामेंट्स कहते हैं, और कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में सोर्स ऑफ पावर जो होती है वो होता है वो प्रेसिडेंट होते हैं। पहला दूसरा ठीक है। ब्रिटिश पार्लियामेंट को कहते हैं मदर ऑफ पार्लियामेंट्स, और आप जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में सोर्स सारा संविधान है, तभी तो ये संवैधानिक सरकार है, प्रेसिडेंट नहीं, संविधान है सर्वोपरि, लॉ ऑफ द लैंड है वो। करेक्ट चुनना है। पार्ट फोर कहलाता है Magna Carta. W H Morris Jones ने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कहा बार्गेनिंग फेडरलिज्म, सौदेबाजी का संवाद। आइवर जेनिंग्स ने इंडिया के पार्लियामेंट्री सिस्टम को कहा कैबिनेट सिस्टम। सेकंड थर्ड ठीक है। पार्ट थ्री कहलाता है Magna Carta, of course. Correct बताना है। शॉर्टकमिंग्स करेक्ट करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 की ब्रिटिश पार्लियामेंट ने पास किया अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1786, जिसको कहते थे सेटलमेंट एक्ट। पहली बार ब्रिटिश पार्लियामेंट ने ईस्ट इंडिया कंपनी के जो काम धाम थे उसमें इंटरवीन किया था थ्रू रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1793। पहला ठीक है। ये जो इंटरवेंशन किया था ना ब्रिटिश पार्लियामेंट ने, ये किया था 1773 के ही एक्ट से। करेक्ट चुनना है। सिपॉय म्यूटिनी हो गई 1858 में, तो ब्रिटिश क्राउन ने डायरेक्टली टेक ओवर कर लिया था, फिर फिर ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म हो गई थी। पिट्स इंडिया एक्ट 1784 में इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो डायरेक्ट कंट्रोल में आ गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के। ठीक है, ये करेक्ट बताना है। एक्ट ऑफ 1786 से लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है वो पहले इफेक्टिव रूलर बन गए थे। Board of control, board of directors, नई नई बॉडी आई थी ना। चार्टर एक्ट 1793 से मोनोपोली ऑफ ट्रेड जो थी इंडिया में वो अगले 20 साल के लिए बढ़ा दी थी। चार्टर एक्ट 1833 से एक लीगल मेंबर भी ऐड किया था गवर्नर जनरल के काउंसिल में।
ठीक है सारे, करेक्ट बताना है। पहली बार लेजिस्लेटिव और एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस जो थे गवर्नर जनरल के काउंसिल के वो सेपरेट किए गए थे by government of India act of 1858। Charter act 1853 से जो गवर्नर जनरल इंडिया के थे अब वो वाइसराय ऑफ इंडिया हो गए थे। इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 से कम्युनल रिप्रेजेंटेशन शुरू हुआ था, मतलब सेपरेट इलेक्टोरेट्स का कॉन्सेप्ट। सिर्फ थर्ड ठीक है। पहली बार 1853 के एक्ट से सेपरेट हुए थे ये फंक्शंस और ये 1858 में हुआ था। करेक्ट बताना है। फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो सकते हैं इमरजेंसी में भी, आर्टिकल 358 और 359 के under. Protection of civil rights act 1955 में अनटचेबिलिटी को पनिशेबल ऑफेंस डिक्लेयर किया गया है इंडियन सोसाइटी में। एक्सेप्ट आर्टिकल 2021 प्रेसिडेंट के पास पावर है to suspend all other fundamental rights under article 359। तो ठीक है, ये करेक्ट चुनना है। रेडक्लिफ लाइन चाइना इंडिया के बीच में बाउंड्री है, ड्यूरेंड लाइन पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में है, मैकमोहन लाइन इंडिया पाकिस्तान के बीच में है। सेकंड ठीक है, रेडक्लिफ इंडिया पाकिस्तान के बीच में है, सॉरी चाइना नहीं पाकिस्तान है ये, मैकमोहन इंडिया चाइना। करेक्ट बताना है। चार north eastern state Sikkim, West Bengal, Assam और अरुणाचल प्रदेश का बॉर्डर लगता है भूटान से। भूटान शेयर करता है 699 किलोमीटर लंबा बॉर्डर इंडिया के साथ। ऑफिशियल लैंग्वेज भूटान की पाश्तो है और नगुल्ट्रम जो है करेंसी है वहां की। 1, 2 और 4 ठीक है, थर्ड गलत हो गया। ऑफिशियल लैंग्वेज है जोंखा, जोंखा डी से शुरू होता है ये, D Z O N G K H A, Dzongkha है, पाश्तो नहीं है। करेक्ट चुनना है। इंडिया ने पॉलिसी ऑफ नॉन रेसिप्रोसिटी, गैर पारस्परिक, पारस्परिकता का सिद्धांत जो है वो फॉलो किया है as part of Gujral principles 1998। फिर इंडिया ने लॉन्च किया न्यू नेबरहुड पॉलिसी। फिर ट्वेंटी, 2018 में इंडिया ने इनवाइट किया सारे लीडर्स को, सार्क कंट्रीज को, अपनी स्वेरिंग इन सेरेमनी पे, और नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी की बात हुई थी। तो करेक्ट है आपका ए। ये 2005 में लॉन्च की थी इंडिया ने न्यू नेबरहुड पॉलिसी, और ये 2014 की बात है। करेक्ट चुनना है। इब्सा एक ट्राइलेटरल डायलॉग है, डायलॉग फोरम है इंडिया का, ब्राजील साउथ अफ्रीका का, जो बना था 2003 में। इब्सा फंड 2004 में स्टैब्लिश हुआ था to facilitate the implementation of human development projects to advance the fight against poverty and hunger.
सही है दोनों, करेक्ट बताना है। ब्रह्मपुत्र नदी को यारलुंग सांगपो कहते हैं तिब्बत में, ब्रह्मपुत्र नदी को सियांग कहते हैं अरुणाचल प्रदेश में, और लुइत दिलाओ कहते हैं बांग्लादेश में। लेक मानसरोवर से ओरिजिनेशन है और ईस्टर्न तिब्बत, इंडिया, बांग्लादेश में ये नदी बहती है। पहला दूसरा ठीक है। लुइत और दिलाओ ना असम में कहते हैं ब्रह्मपुत्र को, ठीक है जी। और ये लेक मानसरोवर से आ रही है near Mount Kailash. It flows through South Tibet, not East Tibet. Map आता है तो ही ये क्वेश्चंस लग पाएँगे, करेक्ट चुनना है। पंचशील अग्रीमेंट जो है वो साइन हुआ था between prime minister of India Gulzari Lal Nanda थे और उस वक्त चाइनीज प्राइम मिनिस्टर थे चौन एल लाई। पंचशील अग्रीमेंट हुआ था साइन 29 अप्रैल 1954 को, और पाँच प्रिंसिपल्स थे इसमें बेसिकली कि कैसे गवर्न होंगे रिलेशंस, माने तो गए नहीं वो कुछ भी। बी ठीक है, सेकंड और थर्ड, पहला गलत हो गया। जवाहरलाल नेहरू थे इस टाइम पे, तो ईयर देख सकते हो आप अगर आपको थोड़ा भी पता है तो। आपको चार सिटीज जो टच करती हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इनको वेस्ट से ईस्ट अरेंज करना है। व्हाट अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन, देखिए जरा सारी याद कर लो सिटीज, ठीक है। देखो गुजरात की है जसदान, लिख लो। राजस्थान की है कालिंजर, एमपी की है शाजापुर, छत्तीसगढ़ की है सोनहत, झारखंड की है लोहारडग, वेस्ट बंगाल का है कृष्णानगर, त्रिपुरा उदयपुर, उदयपुर त्रिपुरा, राजस्थान नहीं, मिजोरम की है चंपाई। तो ये दोबारा पॉज करके वीडियो दोबारा सुन लो और इसको याद कर लो। एक स्टेप फर्दर अगर मूव करना होगा टफनेस के लिए तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। करेक्ट बताना है। मैक्सिमम डेवलपमेंट धारवाड़ स्ट्रक्चर का हुआ है Dharwad region of state of Karnataka में। कुडाफा स्ट्रक्चर सबसे ज्यादा डेवलप्ड है कुडाफा रीजन आंध्र प्रदेश में। इंडिया में पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स मिलते हैं sedimentary rocks of tertiary order में, तृतीय क्रम में। और गोंडवाना सीक्वेंस फेमस है मिनरल एलिमेंट्स के लिए। वन टू थ्री ठीक है। ये कोल के लिए बहुत फेमस है। करेक्ट बताओ। वेस्ट कोस्ट इंडिया का बना है अपलिफ्ट सब्सिडेंस के कारण, उत्थान और निर्गमन के कारण। पेनिनसुलर प्लेटू जो है वहाँ पे बहुत आग्नेय रूपांतरित चट्टानें मिलती हैं, निचली पहाड़ियां, विस्तृत घाटियां हैं। और कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के हिसाब से इंडियन लैंडमास अंगारा लैंड का पार्ट था। पहला दूसरा ठीक है, ये गोंडवाना लैंड का पार्ट था। करेक्ट बताना है। पीर पंजाल सबसे लंबी श्रृंखला है ग्रेट हिमालयस की, सबसे भारी श्रेणी शिवालिक है। ट्रांस हिमालयन जो है वो ग्रेट हिमालय के ऊपर है, नॉर्थ में है। और चौड़ाई भाबर प्लेन्स की कम है ईस्ट में, ज्यादा है वेस्ट में।
बी ठीक है। पीर पंजाल सेंट्रल हिमालयाज की रेंज है, ये बेसिक ज्योग्राफी पता होनी चाहिए, करेक्ट बताना है। जवाहरलाल नेहरू एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जबलपुर में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी सहारनपुर में है, इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रायपुर में है। बी ठीक है, फर्स्ट और three, this is in Meerut not Saharanpur. Correct बताना है। Bhabha atomic research centre India का प्रीमियर न्यूक्लियर रिसर्च फैसिलिटी है, ट्रॉम्बे में है हेडक्वार्टर। मुरादाबाद को सिटी ऑफ ब्रास कहते हैं, पीतल के बर्तन बहुत मिलते हैं यहाँ पे। चंदेरी जो है मंदसौर डिस्ट्रिक्ट का, उसको वहाँ पे चंदेरी की साड़ियों के लिए फेमस है बहुत। पहला दूसरा ठीक है। Chanderi is basically it's in Ashoknagar, not Mandsaur, है मध्य प्रदेश में। करेक्ट चूज करना है। बन्नी ग्रासलैंड्स जो हैं वो northern border of Kutch district में मिलते हैं। बुग्याल्स एल्पाइन पास्चर लैंड्स हैं, चारगा भूमि है, काफी हाई ऑल्टीट्यूड पे मिलते हैं हिमालयाज में। खज्जर वेटलैंड रवि का, रवि बेसन का पार्ट है, मांडी डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। पहला दूसरा ठीक है। तीसरा आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, इनकरेक्ट बताना इस बार। मेरीनो शीप की एक नस्ल है भेड़ की, जो ड्राई और हॉट एरियाज में मिलते हैं टेम्परेट लैटिट्यूड्स की। आयरन कैल्शियम मैग्नीशियम जो है वो पायरेक्सिन का एक में पाया जाता है। रशिया लीडिंग कंट्री है हाइड्रो पावर के प्रोडक्शन कैपेसिटी में। रस तनूरा ऑयल रिफाइनरी ये पर्शियन गल्फ में मिलेगी आपको, near the industrial port of port city Jubail in Saudi Arabia. United States है लीडिंग प्रोड्यूसर, ना कि रशिया। करेक्ट बताना है। <coughs> एक्सक्यूज मी। बवारिया जो है one of the world's top industrial regions है जो कि जर्मनी में है। खुलना आपका थर्ड लार्जेस्ट सिटी है बांग्लादेश में, ढाका चित्तगोंग के बाद, पोर्ट सिटी है ये, बंदरगाह है। जापान का ओकोहामा सिटी जो है वो कॉटन टेक्सटाइल के लिए बहुत फेमस है, मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट कहते हैं इसको। पहला दूसरा ठीक है। ओसाका, ओसाका बहुत बेसिक है ये, गलत नहीं कर सकते ना। करेक्ट बताइए। स्विस कैनाल बना 1969 में रेड सी से मेडिटेरेनियन सी को जोड़ता है। स्ट्रेट ऑफ जोहर कहाँ पे पड़ती है ये? सिंगापुर की तरफ। मैराकाइबो ड्राई फॉरेस्ट अर्जेंटीना की तरफ है। थोड़ा थोड़ा भी याद है ना तो लग जाती हैं चीजें। पहला दूसरा ठीक है। वेनेजुएला बताओ, साउथ अमेरिका का मैप अगर पता होगा तो ये लगेंगे, नहीं तो नहीं लगेंगे। करेक्ट बताना है। नॉर्थ ईस्टर्न state असम का बॉर्डर करता है बांग्लादेश भूटान से। कोरी क्री, क्रीक जो है वेस्ट बंगाल में पड़ती है। इकोनॉमिक जोन ऑफ इंडिया जो है वो 200 नॉटिकल माइल्स है कोस्ट लाइन से, आर्थिक क्षेत्र।
बी ठीक है। कोरी क्रीक आपकी गुजरात में है, टाइडल क्रीक है ये कच्छ की, सुंदरबन में नहीं है ये। करेक्ट बताना है। काली मिट्टी कहाँ को क्या कहते हैं, रेग्यूर या ब्लैक कॉटन सॉइल। और कॉटन बहुत ही मोस्ट कॉमन ट्रेडिशनल क्रॉप है, ब्लैक सॉइल में उगती है बहुत अच्छी। ब्लैक सॉइल पानी बहुत अच्छे से होल्ड कर सकती है क्योंकि क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं जब सूखी होती है। सेल्फ कल्टिवेटिंग सॉइल है तो उसमें वो क्रैक्स जो डेवलप हो जाते हैं ना, वो खुद से जोती जाती है। ठीक है, बिल्कुल करेक्ट चुनना है। गौरीपुर थर्मल पावर प्लांट कहाँ पे है? धुबरी डिस्ट्रिक्ट असम में, ब्रह्मपुत्र नदी पे। सुबनसिरी है अरुणाचल प्रदेश में और असम जो दोनों में पड़ेगा। आयरन और कोल मिलते हैं कटक और मयूरभंज में, उड़ीसा में। पहला दूसरा ठीक है। निकल होता है यहाँ पे प्रोड्यूस, कटक मयूरभंज जो है ना आपका आयरन और, और इसके लिए नहीं, निकल के लिए फेमस है। चार मेजर आइलैंड्स हैं आप जानते हैं जापान के नॉर्थ से साउथ अरेंज के लिए, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, रट लो भाई इसको तो कैसे भी। ये है आंसर, होकाइडो, होन्शू, शिकोकू, क्योंशु। करेक्ट बताना है। Aral Sea lake natural boundary form करता है कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान के बीच में। हैफलोंग लेक हाईएस्ट लेक है दुनिया का और deepest saline lake Dead Sea है। लेक टिटिकाका जो है it's located on the border of Peru and Bolivia, highest navigable lake है दुनिया का। वन थ्री फोर ठीक है। ये है गुरु डोंगमर लेक, हैफलोंग नहीं, गुरु डोंगमर लेक, ठीक है, सिक्किम में है ये। मैच द फॉलोइंग कीजिए, फोक सॉन्ग्स और राज्य दिए हुए हैं, हो जाएगा। साइकुती जाय है आपका मिजोरम, सना लमोक है आपका मणिपुर, भक्का है आपका जम्मू कश्मीर और दसकथिया है आपका उड़ीसा। मेडिसिन और उनका बोटानिकल सोर्स मैच मैच कीजिए, काफी बार क्वेश्चन आता है pcs में ये। सी हो जाएगा। एट्रोपिन है belladonna, morphine is poppy, quinine is cinchona and papain is papaya. Digestive enzyme होता है पपाया का। एक्ट्स को क्रोनोलॉजी में आपको अरेंज करना है। देखिए, payment and settlement system act, prevention of money laundering act, SIDBI और deposit insurance and credit guarantee corporation amendment act. C ठीक है। पेमेंट एंड सेटलमेंट 2007 का है। ये फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट आपका 1999 का है, वो उसमें नहीं दिया हुआ। मनी लॉन्ड्रिंग वाला 2002 का है। सिडबी है आपका 1989 एंड दिस इज 2021। मैच कीजिए स्टेट्स और फोक डांसेस को।
बी ठीक है। अब सीरियस बच्चे क्या करेंगे, तुरंत वीडियो पॉज करेंगे, अपने दिमाग में आंसर बना लेंगे। नॉन सीरियस बच्चे कमियाँ निकालेंगे। असम का है बिहू, बिहू और बगुरुम्बा। हरियाणा का है आपका फाग और धमाल। हिमाचल प्रदेश का है छपेली और महासाऊ। जम्मू कश्मीर का है कुड़ डंडी नाच। करेक्ट बताइए। ग्रीन पीस न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर्स हैं ये। आईयूसीएन ग्लैंड, वेटलैंड्स इंटरनेशनल वैगनिगन और आपका environmental defence fund Amsterdam. C हो जाएगा, टू और थ्री ठीक है। ग्रीन पीस है आपका एम्स्टर्डम में, Netherlands, and this is in New York. Correct बताइए। ग्रीन हाउस गैसेस का जो लेवल इंक्रीज हो रहा है उसकी वजह से सरफेस का टेम्परेचर बढ़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग इसीलिए हो रही है। Sulphur dioxide green house gas नहीं है, but it is responsible for acid rain. Carbon monoxide का हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन देखा गया है जितने भी ग्रीन हाउस गैसेस हैं एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट उनमें से। पहला दूसरा ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड का देखा गया है ना कि मोनोऑक्साइड का। 2015 में यूनाइटेड नेशंस ने 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्रिएट किए, उनको 2030 तक ऑब्टेन अचीव करना था। सर का बहुत ट्रिक भी है एक, अब देख लो आपको कैसे याद करना है। एक क्वेश्चन आता ही आता है और गलत हो भी जाता है बच्चों का, क्योंकि सारे नहीं याद होते बच्चों को। बी है आंसर तो। गोल वन क्या है? नो पावर्टी, ठीक है। जेंडर इक्वालिटी गोल फाइव है, बाकी ठीक दे रखे हैं। पीएम आशा योजना कब लॉन्च हुई थी? 2018 में, ठीक है। प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण योजना, पूछना मुझे आपसे चाहिए था पर मैंने बता दिया, चलो करेक्ट बताओ। 1960 में महालनोबिस कमेटी सेटअप हुई थी इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के असेसमेंट के लिए। प्लानिंग कमीशन आया 1950 में, एक एडवाइसरी प्लानिंग बोर्ड आया था के शिवरमन, उन्होंने सिफारिश की थी इसकी। तो ये जो 1950 में आया था ये एडवाइसरी प्लानिंग बोर्ड था, चेयरमैन थे के सी नियोगी। करेक्ट बताइए। इंडिया में नई स्कीम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लॉन्च की थी ministry of agriculture farmers welfare ने 13 जनवरी 2016 को। 14 मेजर इंडियन बैंक्स नेशनलाइज हुए थे पांचवें फाइव ईयर प्लान के वक्त। ए ठीक है।
फोर्थ फाइव ईयर प्लान के वक्त हुए थे ये लॉन्च। टाइम पीरियड भी देख लीजिए, 1969 से कितना हो जाएगा, 1974। करेक्ट बताना आपको uttar pradesh बजट के हिसाब से। एट्थ कॉन्जिक्यूटिव बजट था ये योगी आदित्यनाथ नेतृत्व वाली सरकार में। फाइनेंस मिनिस्टर सुरेश कुमार खन्ना ने प्रेजेंट किया विधानसभा में ये बजट छठी बार। फाइनेंस मिनिस्टर ने प्रेजेंट किया था फाइनेंशियल ईयर 2024-25 लेजिस्लेटिव असेंबली का बजट 5 फरवरी को। 1-3 ठीक है, सेकंड गलत हो गया है, पांचवी बार किया है प्रेजेंट। फिर से बजट का क्वेश्चन है। रामायण की बात हुई, जिक्र हुआ इस बजट में। फिस्कल डेफिसिट state का एस्टिमेटेड है 3.46%। इस बजट में मेजर प्रायोरिटी दी गई है इंडस्ट्रीज को, यूथ को, विमेन को। पहला दूसरा ठीक है। इसमें दी गई है पुअर्स, गरीबों को, और फार्मर्स को, विमेन को और यूथ को। मतलब विमेन और यूथ के साथ इंडस्ट्रीज थोड़ा जच नहीं रही ना, <laughs> समझ रहे हो, तो इन सबको। फिर से यूपी बजट, state की इकोनॉमी सेकंड सबसे बड़ी है, दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, और यूपी जो है वो रेवेन्यू सरप्लस state है, अब राजस्व अधिशेष है हमारे पास। इस बजट को कहा गया है विमेन बजट, क्योंकि मातृशक्ति, महिलाओं से जुड़ी हुई योजनाओं की काफी बात की गई है इसमें। पहला दूसरा ठीक है। इस बजट को कहा गया है पिंक बजट, जिसको हम लिखेंगे पिंक कलर से, पर ये आप कह सकते हो पर्पल भी है कलर, कोई नहीं, पिंक बजट ठीक है। सेम बजट क्वेश्चन है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी बनेगी बुंदेलखंड रीजन में। इसमें प्लान है कि इंडस्ट्रियल कमर्शियल रेसिडेंशियल टाउनशिप्स बनाए जाएँगे, जैसे गौतम बुद्ध नगर, ग्रेटर नोएडा वगैरह में है ना वैसे। और 6000 करोड़ रुपए भी रखे गए हैं इस चीज के लिए। पहला ठीक है। तो यहाँ पे ना, अ, बेसिकली, अ, प्लान ये है कि, अ, इंडस्ट्रियल कमर्शियल रेसिडेंशियल टाउनशिप्स बनेंगे बुंदेलखंड रीजन में, ठीक है। और प्रोविजन रखा गया है 8000 करोड़ का, 8000 करोड़, ठीक है। सेकंड भी ठीक होगा, इसमें यही तो प्लान है कि इंडस्ट्रियल और कमर्शियल रेसिडेंशियल टाउनशिप्स बनाए जाएँ। गौतम बुद्ध नगर एंड ग्रेटर नोएडा नहीं होना चाहिए ना, एक ही बात है ये बेसिकली। कितने करोड़ रुपए का एलोकेशन दिया गया है मनरेगा को इस बजट में? फेमस स्कीम्स तो याद रखनी पड़ेंगी आपको। 86,000 करोड़ का है, तो इसमें से कोई नहीं है।
75,000 करोड़ का जो बजट ग्रांट दिया गया है वो किसे दिया गया है इसमें से? ये आपका आयुष्मान भारत और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना दोनों को दिया गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। करेक्ट चुनना आपको। 4600 करोड़ रुपीस जो है वो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के लिए रखे गए हैं इस बजट में। 8500 करोड़ रुपीस जो है सोलर पावर ग्रिड के लिए रखे गए हैं। बी ठीक है। 600 करोड़ रुपए रखे हैं इसके लिए। यूनियन बजट, यूपी नहीं यूनियन बजट। क्लेम ये किया जा रहा है इस बजट में कि इंडिया एक 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी होगी 2027 तक। कुछ टैक्स बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं स्टार्टअप और इन्वेस्टमेंट के लिए जिनको एक्सटेंड कर दिया गया है एक साल के लिए, अगले साल तक बेसिकली। सी हो जाएगा, ठीक है। कौन सी रैंकिंग बेसिकली यूपी को दी गई है जो यूपी को इंक्लूड किया गया है स्टार्टअप रैंकिंग में, तो क्या कैटेगरी क्या है? लीडर है कैटेगरी, ठीक है। latest अपडेटेड मिनरल डेटा के बारे में आपको बताना है। Chhattisgarh largest coal producing state है, गुजरात लार्जेस्ट कॉमन सॉल्ट नमक प्रोड्यूसिंग state है, मध्य प्रदेश कॉपर ओर, ठीक है ये सारे। अब top 3 pearl millet producing state आपको बताने हैं, मतलब बाजरा उत्पादक राज्य बताने हैं। तो ये याद कर लीजिए, टॉप 3 ये हैं, यूपी भी इंक्लूडेड है तो प्लीज ध्यान देना इस पे। करेक्ट बताइए ऑफिशियल सेंसस के हिसाब से हाईएस्ट रूरल पॉपुलेशन ग्रामीण जनसंख्या कहाँ पे है? एमपी में। फीमेल लिटरेसी सबसे ज्यादा कहाँ देखी गई? लक्षद्वीप में। सिक्किम सबसे कम पॉपुलस state है। 2 3 ठीक है। हाईएस्ट रूरल पॉपुलेशन यूपी में है। फिर से सेंसस के बारे में बताना है आपको। यूटी जहां पे हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी देखी गई वो कहां पे देखी गई? दिल्ली में। state जहां का सबसे कम, अ, पॉपुलेशन ग्रोथ देखी गई नागालैंड में, और जहां पे सबसे ज्यादा चाइल्ड सेक्स, सेक्स रेशियो है वो है वेस्ट बंगाल में। तो ये 1 और 2 ठीक है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में है। अब आपको करेक्ट बताना है, सेंसस का क्वेश्चन है। Total number of scheduled tribes कितने हैं कंट्री में? 774, और कोई स्केड्यूल्ड ट्राइब्स नहीं है पुडुचेरी, दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब में। हाईएस्ट पॉपुलेशन स्केड्यूल्ड ट्राइब्स का देखा गया है यूटीज में अगर बात करें तो लक्षद्वीप में। 1 2 ठीक है। थर्ड दादरा और नगर हवेली में है सबसे ज्यादा, ठीक है। टॉप 3 डिस्ट्रिक्ट बताइए फॉरेस्ट कवर के हिसाब से, बताइए यूपी फॉरेस्ट रिपोर्ट।
तो ये कई बार आ चुका वैसे तो क्वेश्चन अब करेक्ट बताना है। Uttar Pradesh tourism development corporation बना 1974 में और नौगजा पीर करके है वो है सोनभद्र में। हस्तिनापुर को कहते हैं जैन्स का काशी, काशी ऑफ जैन्स। और कन्नौज को कहा जाता है नगर महोदय श्री, हर्षवर्धन के टाइम से। 134 ठीक है। सेकंड गलत हुआ आपका, सहारनपुर में है ये पीर, ठीक है। करेक्ट चुनना आपको। Central institute of sub tropical horticulture Jhansi में है, Indian pulses research institute Kanpur में है, Indian botanical research institute Lucknow, Indian grassland and fodder research institute Lucknow. 2 और 3 ठीक है। सेंट्रल इंस्टीट्यूट आपका सब ट्रॉपिकल हॉर्टिकल्चर वाला है लखनऊ में। ये, अ, पल्सेस ठीक है कानपुर में है, ग्रासलैंड फॉडर आपका झांसी में है। दो स्टेटमेंट्स हैं। 1957 में पहला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यूपी का स्टैब्लिश हुआ था, Chandraprabha wildlife sanctuary Chandauli में है। 1935 में कंट्री का पहला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्टैब्लिश हुआ था as Motichoor wildlife sanctuary, Rajaji national park, और it is then, uh, it was then in Uttar Pradesh, पर अब ऑब्वियसली उत्तराखंड में है। दोनों ठीक है। अ, स्टेटमेंट्स बताइए। पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क यूपी का गौतम बुद्ध नगर में है। मथुरा म्यूजियम एक आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम है मथुरा में और 1875 में स्टैब्लिश हुआ था। 2011 सेंसस के हिसाब से कानपुर सिटी जो है it is a district with highest female literacy UP में। ईयर 1921 में Lucknow was made the partial capital of UP. तो 134 ठीक है। सेकंड आपका 1874 होगा। करेक्ट बताना है आपको related to the nicknames. Amla Nagari क्या है? Pratapgarh, Shiraz of east Ghazipur, sister of Kashi Jaunpur, rice bowl Chandeli. 1 और 4 ठीक है। शिराज ऑफ ईस्ट जौनपुर है और सिस्टर ऑफ काशी गाजीपुर है। करेक्ट बताना है। अल्कोहल का, अ, क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट 78 डिग्री, मेल्टिंग पॉइंट गलनांक बर्फ का 0 डिग्री, पानी का क्वथनांक 100, जल का हिमांक फ्रीजिंग पॉइंट 0 डिग्री और पारे का क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट 357 डिग्री। तो ये ठीक है, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लीजिए, नहीं पता तो। इलेक्ट्रिक सेल क्या करता है? केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। फोटो इलेक्ट्रिक सेल लाइट को इलेक्ट्रिकल में, लाउड स्पीकर साउंड को इलेक्ट्रिकल में, माइक्रोफोन इलेक्ट्रिकल को साउंड में।
पहला दूसरा ठीक है। लाउड स्पीकर करता है इलेक्ट्रिकल को साउंड में और माइक्रोफोन साउंड को इलेक्ट्रिकल में। दो स्टेटमेंट्स हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स का कोई प्रभाव नहीं है अणुओं की गति पर, मोशन ऑफ मॉलिक्यूल्स पर, और गैस अणुओं का वेग बहुत ज्यादा होता है, वेलोसिटी ज्यादा होती है, ठीक है, और द्रव्यमान कम होता है, मास कम होता है, ठीक है दोनों। प्रेशर किसी गैस का जो कि जरूरी है उसको लिक्विफाई करने के लिए क्रिटिकल टेम्परेचर पे, उसको कहते हैं क्रांतिक दबाव, critical pressure. Volume of gas of unit mass critical temperature पे और प्रेशर पे कहलाता है critical volume of gas. Pressure एक किसी आइडियल गैस का वन थर्ड होता है of its kinetic energy per unit volume. One और टू ठीक है, प्रेशर टू थर्ड होता है काइनेटिक एनर्जी का। दो स्टेटमेंट्स हैं, कॉटन टेक्सटाइल मिल्स ज्यादातर समुद्र के पास स्थापित की जाती हैं क्योंकि ज्यादा ह्यूमिडिटी होती है जिसकी वजह से कॉटन थ्रेड जल्दी से टूटता नहीं है, ठीक है बिल्कुल। कौन सी वेव्स रिलेटेड है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, चुंबकीय तरंगों से संबंधित हैं। <clears throat> Two three four, light, radio और गामा, ठीक है। मिथाइल अल्कोहल कलरलेस है, फ्लेमेबल है, न्यूट्रल तटस्थ तरल है। क्वथनांक इसका 64.7 है। थोड़े विषैले गुण हैं इसमें, तो इसको अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल को विकृत करने के लिए यूज किया जाता है, डीनेचर करने के लिए। मिथाइल अल्कोहल सॉल्वेंट के तौर पे यूज होता है to dissolve paint, varnish, celluloid, shellac etcetera. Petrol और इथाइल अल्कोहल का मिक्सचर यूज होता है as a fuel for motor engines. One two three ठीक है बिल्कुल। ये होता है use petrol and methyl alcohol. Gun powder में मिक्सचर होता है पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और सल्फर का। मॉडर्न डायनामाइट्स में सोडियम नाइट्रो नाइट्रेट का यूज होता है नाइट्रोग्लिसरीन के साथ। ब्लास्टिंग जेलेटिन में सात परसेंट नाइट्रोसेलुलोज होता है, नाइन्टी थ्री परसेंट नाइट्रोग्लिसरीन, ठीक है तीनों। सोडियम मेटाबाइसल्फाइड जो है वो ये जैम, सॉस, पिकल्स, अचार वगैरह को प्रिजर्व करने में काम आता है। सोडियम बेंजोएट जो है वो सॉफ्ट ड्रिंक्स और एसिडिक फूड पिकल्स में यूज होता है। एनिमल चारकोल यूज होता है ब्लीचिंग ऑर्गेनिक मटेरियल्स में, और पोटेशियम ब्रोमाइड यूज होता है ट्रीटमेंट ऑफ एपिलेप्सी में। सही है। जर्मेनियम जो है मोस्ट वाइडली यूज्ड है as semiconductor in transistors and integrated circuits. आतिशबाजी में स्ट्रॉन्शियम सॉल्ट यूज होता है टू मेक ग्रीन कलर और बेरियम यूज होता है to make dark red colour. Solders जो हैं लेड के बने होते हैं और टिन के, they are used to connect electronic circuits.
वन और थ्री ठीक है। बेरियम यूज होता है, बेरियम ग्रीन कलर और स्ट्रॉन्शियम डार्क रेड कलर, ठीक है, बेरियम ग्रीन कलर और strontium dark red. Plum pudding model किसने दिया? जॉन डाल्टन ने। इलेक्ट्रॉन जो हाईएस्ट एनर्जी लेवल के होते हैं उनको कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, संयोजकता इलेक्ट्रॉन्स। ब्राउन स्पॉट्स जो यूटेंसिल्स और कपड़ों पे लग जाते हैं कई बार, उसका मतलब होता है मैंगनीज ज्यादा है पानी में। Potassium permanganate dark purple compound होता है, एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट, पानी में डाल के भी नहाते हैं कुछ लोग। टू थ्री फोर ठीक है, पहला गलत है। प्लम पुडिंग मॉडल दिया था जे जे थॉम्सन ने। जे को पूरा कर लेते हैं। येलो लैंप्स जो हैं वो रोड्स को इल्यूमिनेट करने के लिए यूज होते हैं, सोडियम गैस इनमें इस्तेमाल होती है। वॉशिंग सोडा जो है it can be use to soften hard water. और केमिकल नेम जो हाइपो होता है वो यूज होता है फोटोग्राफी में, सोडियम कार्बोनेट। सोडियम को केरोसिन में रखा जाता है क्योंकि सोडियम रिएक्ट करता है रैपिडली ऑक्सीजन के साथ due to its high reactivity. One two और फोर ठीक है, थर्ड गलत हो गया है, सोडियम थायोसल्फेट, ठीक है जी। ग्रीन प्लांट्स जो होते हैं वो खाना प्रोड्यूस करते हैं थ्रू फोटोसिंथेसिस, इसलिए उन्हें कहते हैं कंज्यूमर, <laughs> उपभोक्ता। पिचर और नेप्थनीज प्लांट खुद का खाना बना सकते हैं through process of photosynthesis. Insectivorous plants वहां पे उगते हैं जहां पे नाइट्रोजन की कमी होती है पौधों में। भी ठीक है भाई, इन्हें प्रोड्यूसर्स कहते हैं। करेक्ट बताना आपको। एंटोमोलॉजी में कीटों का, इंसेक्ट्स का अध्ययन होता है। ऑनिरोलॉजी छिपकलियों का। <coughs> ये मौसम ऐसा आजकल इतनी ड्राइनेस हो रही है गले में। बर्ड्स ऑरेंथोलॉजी और किडनी का अध्ययन नेफ्रोलॉजी में होता है। ऑन्कोलॉजी ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर। फिर भी आपके लिए वीडियो बना रहे हैं तो आप सिलेक्ट हो जाइए बस, ठीक है जी। C one three four five. Lizards का होता है saurology, S A U R O. अच्छा तो ऑनेरोलॉजी क्या होता है, चलो ये आप बता दो मुझे प्लीज, अच्छे बच्चों बता दो। एंटी रेबीज वैक्सीन इन्वेंट किया एडवर्ड जेनर ने, स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन इन्वेंट किया लुइस पास्चर ने, और पोलियो वैक्सीन जॉन जोनास सॉल्क और ब्लड ग्रुप लैंडस्टीनर। काफी आता है क्वेश्चन। थ्री फोर ठीक है। एंटी रेबीज की थी डिस्कवर लुई पास्चर ने, and smallpox Edward Jenner of course.
करेक्ट बताना है। इंटरनल नेक्रोसिस करके एक डिजीज आता है आंवले में, तो वो क्यों होता है? बोरॉन की कमी से। और बटनिंग डिजीज होता है कॉलीफ्लावर में नाइट्रोजन की कमी की वजह से। कैविटी स्पॉट डिजीज होता है कैरेट्स में मैंगनीज की कमी की वजह से। और मार्श डिजीज होता है मटर में डेफिशिएंसी ऑफ नाइट्रोजन की वजह से। वन और टू ठीक है बिल्कुल। कैविटी स्पॉट होता है नाइट्रोजन की कमी की वजह से और ये होता है आपका मैंगनीज की कमी की वजह से। फिलेरिया या फिर एलिफेंटियासिस जो है it is caused by infection with round worm nematode जिसको कहते हैं वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टी। कार्बोहाइड्रेट प्रोवाइड करता है इंस्टेंट एनर्जी बॉडी को and it keeps the body healthy, disease से बचाता है, लेकिन आजकल ज्यादा भी नहीं खाना चाहिए, मतलब बैलेंस डाइट होनी चाहिए। फैट्स ना सिर्फ एनर्जी देते हैं बॉडी में बट स्टोर भी करते हैं एनर्जी को। प्रोटीन फाइट करता है डिजीजेस से, रिपेयर करता है बॉडी को। ठीक है सारे। थायरॉक्सिन हार्मोन की कमी से बीमारियाँ होती हैं, रिकेट्स, मिक्सिडमा, ये सब। एक हार्मोन है एड्रीनलिन या एपिनेफ्रीन, एड्रीनल मेडुला इसको सिक्रीट करता है, इसको फाइट या फ्लाइट हार्मोन बोलते हैं। हम झूले पे बैठते हैं, आप हेलीकॉप्टर से कूदते हैं, आप आजकल बहुत कुछ हो रहा है ना, तो उसमें वो एड्रेनलिन रश चाहिए। हाइपोथैलेमस ब्रेन में होता है, सेंटर पॉइंट है hunger, thirst, love, hatred, blood blood pressure, water metabolism, ये सब का। सही है तीनों, करेक्ट चुनना है। रामपुर ब्लॉक जौनपुर डिस्ट्रिक्ट का अभी रिसेंटली उसको सेकंड रैंक मिला, पहला डेल्टा, डेल्टा रैंकिंग जो रिलीज की गई थी नीति आयोग ने। लखनऊ यूनिवर्सिटी को कैटेगरी वन का यूनिवर्सिटी स्टेटस मिल गया है by UGC. UP fourth largest startup ecosystem वाला state बन गया है कंट्री में। और सिनेमा हॉल्स जो कि बने थे और क्लोज्ड हैं मेन मार्केट्स में यूपी के, उनको रिसेंटली परमिशन बन गई है, मिल गई है कि वो मल्टी स्टोरी शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस बन सकते हैं। टू थ्री फोर ठीक है। This is Kaushambi, not Rampur, Kaushambi block को मिला है। कौशाम्बी ब्लॉक कौशाम्बी ही डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है। आदर्श सिंह कानपुर से, उनको रिसेंटली फोर्थ प्लेयर सिलेक्ट हुए हैं वो इंडियन टीम में अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में। और ट्राइबल म्यूजियम्स बनेंगे मिर्जापुर, सोनभद्र, महाराजगंज में। यूपी ने अभी टॉप पोजीशन अचीव कर ली है हर घर जल योजना में, जल जीवन मिशन का। सही है ये भी सारे। प्राइम मिनिस्टर ने अभी अनवील किया, वर्चुअली फ्लैग ऑफ किया सेकंड वंदे भारत एक्सप्रेस वाराणसी में। और एक कैबिनेट मीटिंग में प्रपोजल दिया गया है कि फ्री किचन सिलेंडर्स दिए जाएँगे 1.75 करोड़ बेनिफिशरीज को उज्ज्वला स्कीम के अंडर। और state of the art charging stations बनाए जाएँगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए एक्सप्रेसवेज पे। ओपन डायलिसिस यूनिट्स खोली जाएँगी आगरा, वाराणसी, गोरखपुर के हॉस्पिटल्स में।
123 ठीक है। लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर, नॉट आगरा, यहाँ तीन। यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने अभी अनाउंस किया है कि कंट्री का थर्ड गेरियाट्रिक केयर और रिहेबिलिटेशन सेंटर खोला जाएगा नेशनल एजिंग सेंटर बीएचयू में। अरविंद सिंह बुलंदशहर से हैं, गोल्ड मेडल मिला उनको light weight men's double sculls of rowing में, गोवा में हुआ था। और international day of persons with disabilities के, अ, अवसर पे प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने ऑनर किया है दिव्यांग तेजवीर, अभिनव चौधरी और दिव्यांग डेवलपमेंट सोसाइटी यूपी को नेशनल अवार्ड 2023, जो कि नई दिल्ली में हुए थे। ठीक है, ये भी। मेरठ ने रिसेंटली चैंपियनशिप जीती twenty fifth annual horse riding competition UP police का। और सौम्य माथुर ने रिसेंटली अज्यूम चार्ज किया है, पहली वुमेन general मैनेजर बनेगी नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे की। और, अ, चीफ मिनिस्टर ने फाउंडेशन स्टोन रखा कंस्ट्रक्शन वर्क का naval bravery museum in CG city, Ekana stadium, Lucknow. B और थ्री, बी और, अ, सेकंड और थर्ड ठीक है। मुरादाबाद ने अवार्ड जीता है ये। Saint Peter's Basilica Vatican City में है, उसको भी मिला है लार्जेस्ट चर्च का title. Assam chief minister Himanta Biswa Sarma recently उन्होंने बिल अप्रूव किया टूरिज्म सेक्टर अप्रूव, अ, बिल्ड करने का अच्छा खासा। Famous actress and writer Sonali Bendre उन्होंने लॉन्च की अपनी fourth book welcome to paradise. One और टू ठीक है। <clears throat> ये ट्विंकल खन्ना की बुक है। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि गुजरात में है वो इनॉग्रेट किया गया as a symbol of national pride one forty third birth anniversary पे सरदार वल्लभ भाई पटेल की। और Champai Soren recently next chief minister बने झारखंड के। भारत कोकिंग कोल लिमिटेड ने अनाउंस किया है कमर्शियल ऑपरेशंस जो हैं state of the art 5.0 million ton per annum Madhuband washery का। और, अ, प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया Commonwealth legal education association Commonwealth attorneys and solicitor generals conference Vigyan Bhawan New Delhi में। ठीक है सारे। इंडिया का पहला individual Olympic gold medallist and IOC athletes commission member Abhinav Bindra ने रिसेंटली उनको सेलेक्ट किया गया एज अ टॉर्च बेरर होंगे वो 2024 पेरिस ओलंपिक्स में। Senior Congress leader and former Meghalaya government minister Sarat Barkotoky का निधन हो गया हाल ही में। और एक अनप्रेसिडेंटेड INITIATIVE लिया गया है by union ministry of housing and urban affairs to centralise and streamline raw data from cities across the country. 1 3 ठीक है। ये कांग्रेस लीडर और फॉर्मर असम गवर्नमेंट के मिनिस्टर थे।
Recently thirty seventh national games Jyoti Yarraji ने गोल्ड मेडल जीता हंड्रेड मीटर हर्डल में रिकॉर्ड टाइम में। जाहिद हुसैन अनंतनाग के रहने वाले हैं, सिल्वर मेडल जीता है prestigious Asian shooting championship South Korea में हुई थी। मध्य प्रदेश चीफ मिनिस्टर मोहन यादव ने रिसेंटली अनाउंस किया approval to Ujjain satellite campus of IIT Indore. और प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया thousand ten thousand Jan Aushadhi centre at AIIMS Deoghar. ठीक है, ये भी। प्राइम मिनिस्टर ने रिलीज की तीन बुक्स एट तुलसी पीठ चित्रकूट एमपी में। फसाई ने इशू किया है पहला सर्टिफिकेशन, इंडस्ट्रियल प्रोड्यूस्ड और नेचुरली अकरिंग ट्रांसफैट्स को हटाया जाएगा। और ब्लड इन ने रिसेंटली लॉन्च किया ब्लड प्लस, इंडिया का पहला on demand blood logistics platform होगा। वन और थर्ड ठीक है, सेकंड क्यों गलत हुआ? डब्ल्यू एच ओ ने किया है सर्टिफिकेशन जारी। इसरो के साइंटिस्ट वी आर ललितांबिका ने रिसेंटली उनको ऑनर किया गया विद रशिया का हाईएस्ट सिविल अवार्ड। दो और जगह तमिलनाडु की रामसार साइट्स डिक्लेयर कर दी गई हैं। तमिलनाडु के पास अब सबसे ज्यादा रामसार साइट्स हैं। एक मेमोरियल बन रहा है बांग्लादेश में टू ऑनर इंडियन सोल्जर्स जिन्होंने अपनी जान गंवाई थी इंडिया पाकिस्तान 1971 वॉर में। और प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च किया है कॉमनवेल्थ लीगल, ये तो भी आपने देखा ही ऊपर। सी ठीक है। पहला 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 फ्रांस का हाईएस्ट सिविल अवार्ड इनको मिला है, ना कि रशिया का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली अनाउंस किया to honour Lal Krishna Advani with the country's highest civilian award Bharat Ratna. Kerala बन गया है first state in India to set up hallmarking centres चौदह डिस्ट्रिक्ट में। और राजस्थान पवेलियन ने प्रेस्टिजियस गोल्ड मेडल जीता है excellence in display in state pavilion category. Air marshal Makarand Ranade ने रिसेंटली उनको सिलेक्ट हुए हैं वो as a new director general of Indian air force. ठीक है सारे। पवन कुमार को रिसेंटली सिलेक्ट किया गया है as chief adviser in the defence ministry. Researchers at Jawaharlal Nehru tropical botanical garden and research institute Kerala ने अभी एक नई मशरूम की स्पीशीज डिस्कवर की है, कॉन्डोलियोमाइसिस एल्बोस्क्वामस, पता नहीं क्या है <laughs> वेस्टर्न घाट्स में। Three Indian scientist Rahul R Nair, Mehul Malik, Tanmay, इनको प्रेस्टिजियस यूके अवार्ड मिला है लंदन में। कहाँ कहाँ लोग जाके क्या क्या करके आ रहे हैं देखिए आप, हैं। ठीक है। ये केन्यन प्रेसिडेंट आए हुए थे यहाँ पे, उन्होंने अनाउंस किया ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस ज्वाइन करेंगे और इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी। और United Nations climate change summit 2023 हुई थी अबू धाबी में। फोर्टी थर्ड आसियान समिट ऑर्गेनाइज हुई Jakarta, Indonesia, under the chairmanship of Indonesian president Joko Widodo. Daniel Noboa जो हैं उन्होंने ऑफिशियली अज्यूम किया office as the forty eight president of Ecuador. Ecuador देख लो उठा के मैप पे तो तैयार हो जाएगी कुछ कंट्रीज।
आंसर बताना है ना आप लोगों को, तो वन थ्री और फोर है सही। हाँ जी, दूसरा क्यों गलत हुआ? दुबई में हुई थी, पास ही तो है, हुँ? कोई नहीं। इंडिया का पहला three D printed post office Union Railways Communications Electronic IT Minister Ashwini Vaishnaw ने लॉन्च किया है कैम्ब्रिज लेआउट बैंगलोर में। और ये पोस्ट ऑफिस जो है ये कंस्ट्रक्ट हुआ किया Larsen and Toubro construction company ने आईआईटी बॉम्बे की हेल्प से, टेक्निकल सपोर्ट था। और यहाँ पे three D concrete printing technology use हुई है। फर्स्ट थ्री ठीक है। मद्रास, आईआईटी मद्रास की हेल्प ली गई है। गिरिजन कोऑपरेटिव कॉर्पोरेशन विजयवाड़ा की उनको अवार्ड मिला है ऑर्गेनिक सर्टिफिकेट का अराकू कॉफी और ब्लैक पेपर क्रॉप्स के लिए। क्रिस्टोफर मार्क लक्सन नए प्राइम मिनिस्टर बने न्यूजीलैंड के। Ritwik Ranjanam Pandey sixteen finance commission के सेक्रेटरी बने हैं। और पेशेंट प्रोटेक्शन राइट्स चार्टर अभी अनवील किया डब्ल्यू एच ओ ने। सी ठीक है, पहला गलत हो गया। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के हैं ये, ये क्यों गलत हुआ? अ, ये विशाखापट्टनम, नॉट विजयवाड़ा। ऐसे भी क्वेश्चंस गलत हो जाएँगे। Visakhapatnam. List of world's hundred most powerful women 2023, incorrect बताइए अब आप। निर्मला सीतारमन जी थर्टी फिफ्थ पे हैं, रोशनी नदा-, नादर मल्होत्रा फिफ्टी एट्थ पे, सोमा मंडल सेवेंटी किरण मजूमदार सेवेंटी सिक्स्थ। पहला दूसरा ठीक है। टॉप पे रही उर्सुला वॉन डेर लेयन जर्मनी की, क्रिस्टीन लेगार्ड फ्रांस की हैं, फिर कमला हैरिस हैं थर्ड पे, ठीक है, तो थर्टी सेकेंड पे ये हैं, ठीक है बिल्कुल। और फिर एच सी एल की चेयरपर्सन रोशनी नादर मल्होत्रा सिक्सटीएथ पे हैं। नहीं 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 नहीं, इनकरेक्ट पूछ रहे हैं ना, तो ये हाँ ये दोनों गलत हो गए। फाइनेंस मिनिस्टर थर्टी सेकेंड पे हैं और ये सिक्सटीएथ पोजीशन पे हैं। सोमा मंडल आपकी सेल की चेयरपर्सन है और बायोकॉन की फाउंडर हैं किरण मजूमदार सेवेंटी सिक्स पे। डब्ल्यू एच ओ ने रिसेंटली रिकमेंड किया है use of new vaccine called R twenty one matrix M malaria से बचने के लिए बच्चों में। वेस्ट बंगाल ने रिसेंटली अप्रूव किया Nilgiri tahr project for the conservation of its state animal Nilgiri tahr. Indian naval ship Imphal, इसको रिसेंटली इंडक्ट किया गया इंडियन नेवी में in a ceremony organised at the naval base in Mumbai. Indian origin Australian citizen Sameer Pandey recently first person बन गए इंडियन ओरिजिन के to become the Lord Mayor of the city of Parramatta Council in Sydney. One three और फोर ठीक है। तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल का है क्या ये state एनिमल?
रिसेंटली थर्टी थर्ड व्यास सम्मान दिए गए टू एमिनेंट पुष्प भारती राइटर हैं, उनकी मेमोयर के लिए यादें यादें और यादें। <laughs> फेमस तमिल राइटर शिवशंकरी, इनको ऑनर किया गया with thirty second Saraswati Samman by K K Birla foundation. और हिमाचल प्रदेश अभी फोर्थ state बन गया है टू स्टार्ट विद्या समीक्षा केंद्र, गोवा, गुजरात, उत्तराखंड के बाद। ठीक है ये सारे। आईआईटी मद्रास ने रिसेंटली ज्वाइन किया Chicago Quantum Exchange as international partner. Three Indian officers, wing commander Sumit Mahajan, major Rohit, lieutenant commander Sunny Sharma, इनको गोल्डन आउल अवार्ड श्रीलंका का दिया गया। नेपाल बन गया है first South Asian country to register same sex marriage. Sudha Murty पहली विमेन बन गई हैं to receive the global Indian award by the Canada India Indian foundation. ये भी ठीक है। One two three, hmm, hmm, hmm. One two three and four answer होगा इसका वन थर्टी एट का। नो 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 सी, ये तो ठीक है बिल्कुल, पहला गलत है। This is IIT Bombay. Assembly elections 2023 आपको बताना है करेक्ट क्या है, कौन कौन चीफ मिनिस्टर कहाँ के बने हैं। मोहन यादव मध्य प्रदेश, वासुदेव देवनानी राजस्थान, विष्णुदेव रॉय पहले ट्राइबल चीफ मिनिस्टर बने हैं छत्तीसगढ़ के, लाल दुहोमा मिजोरम के, और अनुमुला रेवंत रेड्डी सेकंड बने हैं तेलंगाना के। One three four and five is correct, second is wrong. Vishnudev Roy तो ठीक है, वासुदेव देवनानी नहीं बने, भजन लाल शर्मा बने हैं, भजन लाल शर्मा। करेक्ट बताइए Jammu Kashmir reorganisation second amendment bill 2023 के बारे में। ये बिल लोकसभा ने पास किया था 12 दिसंबर 2023 को, फिर राज्यसभा में 18 दिसंबर 2023 को पास हो गया। ये वन थर्ड रिजर्वेशन देता है ऑल इलेक्टेड सीट्स पे औरतों को जम्मू कश्मीर में, और स्केड्यूल्ड कास्ट और ट्राइब्स को भी रिजर्वेशन का प्रोविजन इसमें है। ठीक है, सारे करेक्ट बताना है। Uttar Pradesh state mega expo 2023 अभी ऑर्गेनाइज हुआ था। एडीबी ने एक INITIATIVE लॉन्च किया building adaptation and resilience in the Hindu Kush Himalayas, और आरबीआई ने पेनलाइज किया है गुजरात को, गुजरात कोऑपरेटिव बैंक्स को, progressive mercantile, Kutch mercantile, Shri Morbi को, इन सबको नॉन कंप्लायंस के लिए। अनुपालन नहीं करेंगे तो ऐसे ही होगा। वन टू थ्री ठीक है। कौन सा करेक्ट है? Bangalore based slice backed north east small finance bank है, उसने अपॉइंट किया है सतीश कुमार कालरा को as the interim MD and CEO. India international trade fair 2023 recently organise हुआ चेन्नई में। कंट्री का पहला rapid rail service has recently been named Namo Bharat. One और थ्री ठीक है।
India international trade fair आप कहाँ चेन्नई में लगता है, नई दिल्ली में नहीं लगता क्या हर साल ही? करेक्ट बताना है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली अनवील किया first series of 11 volumes comprising the collected works of Pandit Madan Mohan Malaviya. World का पहला चिकनगुनिया वैक्सीन इक्चिक यूएस ने मंजूरी दे दी है उसको। रॉबर्ट फिको इनको प्राइम मिनिस्टर बनाया गया स्लोवाकिया का चौथी बार। ठीक है सारे, ये तो काफी बार आ गया आप क्वेश्चन। कौन सा करेक्ट है? अप्रूवल दिया गया है कंट्री का पहला एआई सिटी बनेगा, इंडिया का लार्जेस्ट state यूपी कानपुर। आईआईटी मद्रास और मंडी ने रिसेंटली इंजीनियर किए हैं plant cells anti cancer drug camptothecin को पौधों को बढ़ावा देने के लिए। इंडिया ने रिसेंटली होस्ट किया six session of ISA recently. Two और थ्री ठीक है, ये लखनऊ में होगा। कौन सा सही है? रघुराम राजन अलॉन्ग विद रोहित लांबा ने रिलीज किया है अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है breaking the mould reimagining India's economic future. और ब्लूमबर्ग बिलियनर इंडेक्स के हिसाब से मुकेश अंबानी इंडिया के रिचेस्ट मैन हैं। ल्यूक फ्रेडन ने रिसेंटली उनको अपॉइंट किया गया as a new prime minister of Luxembourg. Petroleum और natural gas minister Shri Hardeep Singh Puri ने लॉन्च किया है reference gasoline and diesel fuel. <clears throat> One three और फोर ठीक है। Second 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 97.6 billion. अब ये गौतम अडानी हैं। दो स्टेटमेंट्स हैं, ए और फिर असर्शन रीजन है। National investment and infrastructure fund limited ने संजीव अग्रवाल को नया चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया है। रशिया ने रिसेंटली ऑफिशियली विड्रॉ कर लिया है from treaty on conventional armed forces in Europe. सही व्याख्या नहीं है, बस बात यह है, बाकी तो दोनों चीजें मतलब क्या है दोनों का कुछ भी नहीं। करेक्ट ऑप्शन चुनना आपको। दीप नारायण नायक डेडिकेटेड टीचर हैं बिहार से, उन्हें प्रेस्टिजियस ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है 2023 का। सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि एक्सप्लोरेशन और डेवलपमेंट अग्रीमेंट साइन करेंगे वो with government of Argentina for 5 lithium blocks. Mineral Videsh India limited करेगी इसके लिए एक्सप्लोरेशन। यूनियन कैबिनेट ने रिसेंटली अप्रूव किया है declaring Ayodhya airport as the international airport. कितनी बार आ गया ये? Perumal Murugan's fire bird book है, जेसीबी प्राइज फॉर लिटरेचर मिला है 2023 का। 2 3 4 वेस्ट बंगाल के हैं ये, करेक्ट बताना है। Union cabinet chaired by prime minister Narendra Modi recently approval मिला है, एमओयू साइन होगा बिटवीन इंडिया और US agency for international development. Amit Shah ji ने रिसेंटली 9 प्रोजेक्ट्स इनॉग्रेट किए वर्थ 368 करोड़। ममता बनर्जी ने रिसेंटली अपॉइंट किया है सौरव गांगुली को as a brand ambassador of Bengal.
ठीक है सारे। इनकरेक्ट बताना आपको। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने रिसेंटली रघुराम अय्यर को अपना नया सीईओ बनाया है। सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क ने अपॉइंट किया है Bollywood heartthrob and Gen Z icon Kartik Aaryan it's it's as its official brand ambassador. Famous Swiss watch manufacturer Rado ने कटरीना कैफ को अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है। आईसीसी ने रिसेंटली बैन किया है ट्रांसजेंडर को प्लेयर्स को इंटरनेशनल वुमेन्स क्रिकेट में खेलने से, तो नहीं खेलेंगे वो, कोई गलत ही नहीं है। तो अब तो खुशी का ठिकाना नहीं है, कौन सा करेक्ट है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया fifty eighth D G S Ps I G S P conference Rajasthan international centre Jaipur. और Indian PM has recently crossed the mark of 2 crore subscribers, surpassing the world leaders. पहले बहुत फेमस लीडर हैं ये। First vertical wind tunnel install किया गया Indian army special forces training school Himachal Pradesh में। और घोल मछली जो है उसको state मछली डिक्लेयर किया गया है बाय गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल। 2 3 4, पहला क्यों गलत हुआ? क्योंकि ये अमित शाह जी ने इनॉग्रेट की थी, ना कि प्राइम मिनिस्टर ने। तो इसके साथ साथ ये test आपका हो जाता है यहीं पे खत्म। फटाफट से अपना स्कोर बताइए मुझे कमेंट करके और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice time.